दोस्तो 25 जनवरी को सिनेमा गरों में सारू खान की फिल्म पठान रिलीज हो इती जिसको रिलीज हो आज 29 दिन हो चुके हैं लेकिन ए फिल्म अभी भी रुकने का नाम ही नहीं ले रही है या बॉक्स आफिस पर तावर तोड कलेक्शन कर रही है और ये फिल्म काई फिल्मों का रिकॉर्ड भी तोड चुकी है चाहे हो बॉल्यूड इंडस्टी का हो या फिर सौथ इंडस्टी का है या फिर हॉल्यूड इंडस्टी का हो दोस्तों अगर बात की जाए पठान फिल्म के बॉक्स आफिस कलेक्शन की तो पठान फिल्म ने अपने पहले दिन तुफानी कमाई की थी अपने पहले दिन पठान फिल्म का इंडिया में नेट कलेक्शन था 57 करोड रुपय का और फिल्म का अपने पूरे बीज दिनों में इंडिया में नेट कलेक्शन था 493 करोड पचीस लाख रुपय का और फिल्म का अपने पूरे बीज दिनों में इंडिया में नेट कलेक्शन क्लेक्षन से 511 कोड़ 42 रुपए कमा चुकी है वही फिल्म का वर्ड वाइट ग्रोस क्लेक्षन 988 कोड़ रुपए अपने पूरे 25 दिनों में और फिल्म आपने 26 आवे दिन इंडिया में नेट क्लेक्षन से 518 करोड़ रुपए और वही फिल्म का वर्ड वाइट ग्रोस कलेक्षन था अपने 28 दिनों में 1300 करोड़ रुपए दोस्तों अब बात की जाए पठान फिल्म के 29 दिन की कमाई की यानि कि आज तो पठान फिल्म आज इंडिया में नेट के लेक्षन से एक करोड़ कमा रहा है और फिल्म का टोटल बाक्स अप्पिस कलेक्षन 159 करोड रुपए इंडिया से हो रहा है और वहीं फिल्म में पूरे वर्ड में हज़ार पांच करोड़ रुपए का कर रही है अपने पूरे 29 दिनों में दोस्तों पठान फिल्म का कलेक्शन कब रुकेगा ये किसी को नहीं पता वैसे क्या आप लोग भी पठान मुवी देख चुके हमें कमेंट सेक्शन में जबूर बताईएगा